हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी बच्चों। और Numerical Question का ये Part-2 है। Part-1 मैंने ऑलरेडी करा दिया है, कम से कम 7 से 8 क्वेश्चन है। Part-2 में अपन क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन पहला है, सोडियम हाइड्रोक्साइड के 2.46 ग्राम को जल में विलय कर एक आयतनात्मक फ्लास्क में कुल आयतन 100 सेंटीमीटर क्यूब कर लिया गया, तो इस विलयन की मोलरता की गणना करनी है, मोलरता निकालना है। चलिए कोई बात नहीं, सबसे पहले हल करते हैं। भाई हमारे पास सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH की मात्रा, NaOH की मात्रा मतलब बच्चों WB कितना है आपके पास, 2.46 ग्राम, ठीक। इसके बाद आपके पास इसका द्रव्यमान निकालना है, NaOH का आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान कैसे निकालोगे? आणविक द्रव्यमान 40 होता है भाई, सोडियम का होता है 23, ऑक्सीजन का होता है 16 और हाइड्रोजन का 1, जोड़ दो तो 40 आएगा। कोई दिक्कत तो नहीं है, यहां तक क्लियर है। अब इसके बाद कुल, कुल आयतन दे के रखा है, भी दिया है, कितना है 100, ठीक है। अब मुझे निकालना है क्या, मोलरता। मोलरता का फार्मूला क्या होता है बताओ? मोलरता का फार्मूला होता है बच्चों डब्ल्यू बी बटा एम बी, डब्ल्यू बी बटा एम बी गुणे 1000 बटा आपका भी। मान कितना है 2.46 बटा 40 गुणे 1000 बटा 100। डबल जीरो से डबल जीरो, एक जीरो से एक जीरो काट दो। अब आप पहाड़ा पढ़ो, दशमलव है, 2 से भाग जाएगा नहीं, दशमलव लगाकर चार छः चौबीस, छः से जा रहा है, फिर एक कम से जाएगा, छः है तो चार एक कम चार, फिर दो बचेगा तो बीस हो जाएगा, तो चार पंचे बीस। ये आपका आंसर आ गया। पहला क्वेश्चन है, समझ में आ गया, मोलरता निकालना था बच्चों। ऐसे ही क्वेश्चन हम देखते रहेंगे, बस वीडियो को लास्ट तक देखे, देखा करिए। सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है 2023 के लिए, रिवीजन करा रहे हैं, क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है, इसमें कोई गारंटी नहीं है बच्चों। तो आज का दूसरा क्वेश्चन बच्चों, 75.5 ग्राम शुद्ध KOH को 540 ml विलयन में घोला गया है, तो मोलरता, मोलरता है क्या? मोलरता किसे कहते हैं? किसी विलयन के 1 लीटर आयतन में, किसी विलयन के 1 लीटर आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या मोलरता कहलाती है। चलिए हल करते हैं बच्चों। सबसे पहले आपके पास है 75.5 ग्राम शुद्ध KOH, यानी KOH की मात्रा देके रखी है, KOH की मात्रा कितना बच्चों? पचहत्तर दशमलव पाँच ग्राम। ये मात्रा भाई के ओ एच का मात्रा, कोई दिक्कत? 540 एम एल विलयन में घोलकर बनाए गए विलयन की मोलरता निकालनी है, यानी भी दे के रखा है एम एल में, कितना दिया है? 540 एम एल। अब यदि मैं आपसे कह दूं के ओ एच का आणविक द्रव्यमान निकालो, आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान कैसे निकालोगे? पोटेशियम का होता है आपका उनतालीस, हाइड्रोजन का आपका एक और ऑक्सीजन का सोलह, कुल मिलाकर छप्पन। कुल मिलाकर कितना आ गया? छप्पन। अब हमें मोलरता निकालनी है। मोलरता का फार्मूला होता है क्या? डब्ल्यू बी बटा एम बी, डब्ल्यू बी बटा एम बी गुणे एक हजार बटा भी एम एल में। डब्ल्यू बी का मान कितना हमारे पास, यानी वेट पचहत्तर दशमलव पांच, एम बी आणविक द्रव्यमान कितना है तो छप्पन है, गुणे एक हजार है बटा वी एम एल में पांच सौ चालीस है। जीरो से जीरो काट दो बच्चों, बाकी कैलकुलेशन करना है तो आपका यह आ जाएगा सात पांच पांच जीरो, एक जीरो और लगाएंगे दशमलव एक अंक के पहले हो जाएगा, बाकी नीचे आपका छप्पन गुणे चौवन हो जाएगा। इसको आप कैलकुलेट करोगे तो सबसे पहले आप इसको कैलकुलेशन करने के लिए इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दें या इससे काट दें, भाई कट भी तो जाएगा ना, दो से काट दो, दो से जब काटोगे तो सत्ताईस दूना चौवन हो जाएगा, दो से काटोगे दो तिहाई छः, दो सत्ते चौदह, फिर एक बचेगा दो सत्ते चौदह, ये आ गया। फिर से दो से कट जाएगा, दो से कट जाएगा तो दो दूना चार, दो अट्ठे सोलह, इसको दो से काटो तो कितना आएगा, दो एक कम दो, दो अट्ठे सोलह, फिर दो अट्ठे सोलह, फिर दो पंचे दस। अब नहीं कटने वाला, अब ये नहीं कटने वाला, मतलब आपका अठारह सौ पचासी बटे अट्ठाईस गुणे सत्ताईस ऐसे कुछ आएगा दशमलव में वैल्यू। एक जीरो से एक जीरो कट गया था ना भैया, गलत तो नहीं है कहीं पे। चलो चलते हैं आगे की ओर। तो कितना निकल कर आएगा बच्चों, अठारह सौ पचासी बटे सात सौ छप्पन, और इसको जब आप लगभग आओगे तो सात दूना चौदह, दो दशमलव कुछ आएगा। थोड़ा सा कैलकुलेशन देख लेना यहाँ पे, है ना, कैलकुलेशन आप देख लेना एक बार फिर से गुणा भाग कर लेना, कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा तभी आपको कुछ समझ में आने वाला है।
क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए बच्चों कि 2.82 ग्राम ग्लूकोज को 30 ग्राम जल में विलय किया गया है। इस आधार पर विलयन की मोललता निकालनी है, मोललता ज्ञात करनी है। 2.82 ग्राम ग्लूकोज को 30 ग्राम जल में विलय किया गया है, ठीक। चलिए अब glucose C six H twelve O six, C six, C six H twelve O six, मैं आपसे कह दूं तो छह गुणे बारह, ठीक, धन बारह हाइड्रोजन और छह गुणे सोलह, कैलकुलेशन कर लेना 180, क्योंकि इसका आणविक द्रव्यमान ना लोगों को यही नहीं पता रहता है कि सर आणविक द्रव्यमान कैसे निकालते हैं। याद करना पड़ता है बच्चे कि कार्बन का होता है 12 और ऑक्सीजन का होता है 16, समझ रहे हैं। तो सबसे पहले मैं कह दूं ग्लूकोज, ग्लूकोज, ग्लूकोज का क्या आणविक द्रव्यमान या कि मात्रा, पहले आणविक द्रव्यमान ही निकाल देता हूं। आणविक द्रव्यमान कभी-कभी मान लीजिए किसी किसी क्वेश्चन में दिया रहता है। आणविक द्रव्यमान आपका एमबी कितना होता है 140, और भैया मात्रा यदि पूछ दिया जाए तो डब्ल्यू बी, डब्ल्यू बी बराबर कितना होता है 2.82 ग्राम। ये आपका भैया डब्ल्यू बी है, ठीक है। 30 ग्राम जल में मिला है, 30 ग्राम है ना, मतलब आपका एक प्रकार से विलायक दे के रखा है, तभी तो मोललता निकालना है। मतलब हमारे पास डब्ल्यू ए दे के रखा है 30 ग्राम, ठीक है, हमारे पास डब्ल्यू ए दे के रखा है 30 ग्राम, तो हमें निकालना है विलयन की मोललता। क्या निकालनी है? मोललता। मोललता का फॉर्मूला क्या होता है? डब्ल्यू बी बटा एम बी गुणे एक हजार बटा डब्ल्यू ए, ठीक है। डब्ल्यू बी का मान कितना बच्चों? तीस, नहीं नहीं नहीं, डब्ल्यू बी हाँ दो दशमलव आठ दो, और एम बी का मान एक सौ अस्सी गुणे एक हजार बटा कितने में? तीस में। तो जीरो से जीरो काटो, जीरो से जीरो काट दो, ठीक है। तीन से काटोगे तीन नमा सत्ताईस, ठीक, और आपका एक बचेगा तो तीन चौको बारह, अठारह से क्या कट जाएगा बच्चों? ये दिमाग लगाइए, क्या अठारह से कटेगा? नहीं कटेगा तो कोई बात नहीं, दस का मल्टीप्लाई कर दो तो नौ दशमलव चार आ जाएगा, और अठारह, अठारह पंचे नब्बे, अठारह पंचे नब्बे, चार बचेगा तो अठारह दूना बत्तीस, चालीस है तो बत्तीस, तो ये, ये आपका आंसर आ गया। मिलता जुलता आंसर रहेगा, लंबा चौड़ा हम आंसर नहीं देखते रहेंगे कि नहीं भैया जब तक हमारा चार अंक नहीं आएगा, दो अंक तक, दशमलव के दो अंक तक ही आपको लगाना है। ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन एनुअल एग्जाम में आ सकते हैं बच्चों, इसलिए आप लोगों को बिल्कुल तैयार कर ही लेना है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, 90 ग्राम जल में 4 ग्राम NaOH विलेय है तो NaOH व जल का मोल प्रभाज। मोल प्रभाज क्या होता है? मोल प्रभाज है क्या? विलयन के किसी एक घटक की मोल की संख्या और विलयन के समस्त घटकों की मोल की संख्या का अनुपात ही मोल प्रभाज कहलाता है। तो सबसे पहले हमको मोल की संख्या निकालनी होगी, सही है कि नहीं? फटाफट चर्चा कर लेंगे, बिल्कुल चिंता ना करें। दो चीज है, एक 90 ग्राम जल है, जल की मात्रा हल करते हैं, देखो बिल्कुल चिंता ना करें, जल की मात्रा बताओ, जल की मात्रा कितनी है। अब देखो एक चीज मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा, क्वेश्चन जो न्यूमेरिकल होता है बिल्कुल सेम नहीं आ सकता है, लेकिन इससे रिलेटेड आ जाएगा, और मैं गारंटेड कहता हूं जितना पढ़ाऊंगा उससे रिलेटेड आएगा। थोड़ा बहुत इधर उधर चेंज हो सकता है, लेकिन यदि जो पूरा पढ़ के जाएगा तो उससे ऑलरेडी बनेगा। अब जो सोचेगा एक वीडियो देख लिया हमने बिल्कुल महारथी हासिल कर लिया, तो ये बहुत बड़ी भूल है आपकी। जल की मात्रा कितने बच्चों? 90 ग्राम, ठीक है। और यदि मैं कह दूं H2O का आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान कितना है? H2O का 18। तो मोल की संख्या कैसे निकालेंगे? मोल की संख्या किसका? H2O का। H2O का मोल की संख्या कितना हो? H2O के मोल की संख्या क्यों होना चाहिए ना, H2O की मोल की संख्या कैसे निकालते हैं? जितना भी वेट है उसमें हम आणविक द्रव्यमान का भाग दे देंगे, तो अठारह पंचे नब्बे, ये इसके मोल की संख्या निकल आ गई। अब NaOH की मात्रा कितनी बच्चों? 4 ग्राम। आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान, ठीक है, आणविक द्रव्यमान कितना है तो 40 होता है, निकाल लेना सोडियम का 23, ठीक। तो मोल की संख्या NaOH के मोल की संख्या, के मोल की संख्या कैसे निकालते हैं? मोल की संख्या, मोल की संख्या निकालने के लिए बच्चों अपन को करना क्या होता है कि जितना भी आपके पास मात्रा है आणविक द्रव्यमान से भाग दे दो, तो 0.1 आ जाएगा, 0.1 आ जाएगा, ठीक है। मतलब ये जो आया, एक हमारा N आया, लेकिन ये हमारा Na है, जल है अधिक है, और ये हमारा Nb है, मोलों की संख्या है ना, number of Na Nb। तब मुझे मोल प्रभाज यदि निकालना है, या बच्चों मोल प्रभाज, तो मोल प्रभाज कहलाता क्या है? जैसे मैं H2O की बात करता हूं, मतलब XA निकालना है, तो जितना भी हमारे पास मोल की संख्या है H2O की, उसमें दोनों के योगफल का भाग दे देंगे। मतलब पांच में पांच धन जीरो दशमलव एक, यानी पांच में पांच दशमलव एक का भाग देंगे तो लगभग कितना आएगा? 0.981, ये आने वाला है। इसके बाद मैं आपसे कह दूं कि एक और भैया NaOH, की मोल प्रभाज, ये हमारा कम है मतलब विलेय है तो एक्स भी हो जाएगा, तो एन बी को ऊपर रखो और एन ए धन एन बी, नीचे सेम रहेगा, जिसका भी निकालना उसके मोल की संख्या को ऊपर रखो, 0.1 5 प्लस 0.1 यानी 0.1 अपान 5.1, 5.1, आंसर आएगा 0.019। लो भैया आपका आंसर आ गया। मोल प्रभाज निकालने का कुछ भी कठिनाई नहीं है, बस मोल की संख्या आपको पता होनी चाहिए। मोल की संख्या आपको पता है तो कुछ नहीं करना बच्चों। मोल की संख्या में आपको क्या करना है, जिसका भी निकालना उसको ऊपर रखो और नीचे विलयन के समस्त घटक को रख दो, आपका आंसर आ जाता है। फिलहाल आज के लिए इतना ही, और ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फटाफट शेयर भी कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।